सबी दोस्तों को नमस्कार मैं हूँ विकास कुमार अपना चैनल पर आपका हार्दिक हार्दिक अभिनंदन और शुवागत करता हूँ आज मैं इस चैनल के माध्यम से आज मैं आपको एक नया वीडियो बतलाने जा रहा हूँ आज मैं इस विडियो के माध्यम से मॉवाल मोनेटरिंग सिष्टम अप क्या काम करता है कैसे काम करता है इसको मिन्स्टॉल कैसे करते हैं आज मैं इसी बात को बतलाने वाला हूँ आइए अब हम विडियो को प्रारम करते हैं आईए सबसे पहले हम जानते हैं कि नरेगाव सॉप्ट में NMMS क्या है सबसे पहले मौत पूर्ण या है कि एप कैसे काम करेगा इसके लिए इस्टेशन पर किरिया क्या है तो मैं सब इसी बातों को आपको बठलाने वाला हूँ सबसे पहले देखिए आप जो अभी सामने देख रहे हैं या नरेगा सॉप्टिवेर NMMS है नेशनल मौबाइल मौनेटरिंग सिस्टम ये देखिए ये है महातमा गांधी नरेगा मौबाइल मौनेटरिंग सिस्टम Android Platform अर्थात या Android मौबाइल से काम करेगा ये अप्लिकेशन के बारे में आपको बतलाने जा रहा हूँ आईए अब हम जानते हैं इस येप का मुख बिस्टा क्या क्या रहेगा कैसे काम करेगा तो सबसे पहला बात या है इसका जो बिस्टा है यह है रियल टाइम पर जो है मैदूरों का उपस्थिती ब्यूरन सेम डे में अपलोड किया जा सकेगा यह जो है यह रियल टाइम में मैदूरों की उपस्थिती ब्यूरन सेम डे में अपलोड किया जाएगा यह जो एफ है ओनलाइन और ओफलाइन दोनों मोड में यह काम करेगा अर्थात ज़िए आपके पास मॉवाइल में डाटा है तो भी काम करेगा डाटा नहीं है तो भी यह काम करेगा इस एफ में निवन्दी मेट दोबारा जो है इसका काम किया जाएगा अर्थात इसमें जो आपको जो मॉवाइल रहेगा वह मॉवाइल मेट के दौरा रहेगा मेट के दौरा दिया गया मॉवाइल इसमें काम करेगा इसमें जो महत्पुर्ण बात है वह है GPS टेकिंग आइंड वर्क साइट फोटो अपलोड इस एप के माध्यम से GPS इसमें आउन रहेगा और इससे पता चल पाएगा आपका जो काम होगा, काम विश जगा पे होगा उस जगा पर जाके आपको फोटो अपलोडिंग करना है इसका मुझ बिसेशता यही है अब हम लोग जानते हैं कि आपको जो मुवाइल रहेगा वारेश्टेशन कैसे होगा और वारेश्टेशन कहां से किया जाएगा सबसे महत्पूर्ण यह है कि मेट दवारा जो मुवाइल मरुप्रव्द कराया जाएगा उसका सारा डाटा जो है हम उसको पियो लोगिन से भरवा सकते हैं या तो फिर जो है हम उसको जी आरेश्ट लोगिन से भरवा सकते हैं और देख सकते हैं जी आरेश्ट लोगिन भरने में इसे सदानी किया वैसकता है उसको भर रहे हैं तो उसमें खुझ दिक्कत या प्रोबलम हो सकता है लेकिन ज़िदी प्यो लोगिन से भरा जाएगा तो वह जो है समभावना सही-सही भरने का समभावना ज्यादा रहेगा तो इसका मुख बात यहा है कि आप जो रेश्टर करवाएंगे वह प्यो लोगिन स करवाएंगे देखिए तो आप सबसे पहले जो है अपना डाटा देंगे और जो प्यो लोगिन में उसका रेश्टैशन किया जाएगा तो सबसे पहले जो है QO login को open किया जाएगा उसके बाद उसमें एक option है D20 D20 का मतलब इस data entry का जो विस्वा नमबर है उसी विस्वा नमबर में device station का एक option है उसमें जाना है और click कर लेना है यह देखिए दायना तरब जो है विस्वा position को आपको head करके हम दिखा रहे हैं यहां जाएगा और इसके बाद वहीं पे जो है सारा data को fulfill किया जाएगा और भरा जाएगा देखिए जब वह data open किया जाएगा तो इसमें निखित जनकारी आपको देना है सबसे पहले user का जो है निवंधन करना पड़ेगा उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको जब यहां pressure किया जाएगा तो इसमें user ID और password के लिए PO login से user निवंधन के पूर जो है pop blog को allow करना अनिवाल है जब इसका फारम भरा जाएगा रजिस्टेशन किया जाएगा तो इसमें option आता है pop blog का यह जो है देहना तरह आप computer का रहता है यहां पे आपको highlight करके हम दिखा रहे हैं इस तरह का option आएगा और यह जो option आएगा यहां पे जो है आपको on करना पड़ेगा allow करना पड़ेगा जिदि allow करेंगे तो password ID आपको मिलेगा अनिथा ID और password आपको allow नहीं करने के कारण आपका mobile पर message नहीं आपाएगा इसलिए pop का जो है जो block रहेगा उसको allow करना बहुत जरूरी रहेगा उसके बाद ही आपका जो है ID password आएगा देखिए data को जो भरने के लिए इसमें आपका detail क्या क्या चाहिए इसमें आपका mobile नंबर चाहिए SIM का पुरा detail चाहिए mobile का IMI नंबर जो है इसका detail चाहिए mobile का RAM का ROM का क्योंका capacity कितना है इस तरह आपका mobile से 17 data सारा आपको यहाँ पे भरना है और भरने के बाद जो है आपको सही से इसमें submit करना है जदि आप नंबर निकालना नहीं जान रहे है तो आपको आश्टार हैज 06 हैज का परियोग करके अपना mobile का IMI नंबर आप निकाल सकते हैं और इसको fulfill कर सकते हैं जब आप अपना mobile का device का रिष्टेशन करवा लेना है तो अब यहाँ बात जाता है कि अब कौन सा एप का जो है download किया जाएगा उसका ID password कहां से मिलेगा तो सबसे पहले हैं आपको नरेगा साइट में आजाना है www.narega.nse.in पर आप इस पर चलाएंगे उसके बाद इसका home page पर आजाना है जब home page आजाएगा देखिए आपका यहाँ जो home page है इस तरह से आपका साथ में रहेगा देखिए यहाँ पर यहाँ पर जो है आपको दैना तरब यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर जो है देखिए application के बारे में बता रहा है आपको यहीं आ जाना है और इसी पर जो आपको यहाँ पर आके दहना तरप आके click to have download पर आपको click कर देना है जब आप इसको click कर देंगे यह download होना program हो जाएगा देखिए एन MMS head to mobile application का जो है इसमें आपका जो link रहेगा वह लिंक जो आपका दहना तरप रहेगा और यहाँ मंद्रेगा का home page पर रहेगा इसको download करने के बाद आप install कीजिएगा तो इस तरह जो है एप open करने के उपरां जो है आप यहाँ पर देख रहे हैं इस पर आपके साब surface आएगा और इसने पुछता है allow नरेगा to make up long wage phone call तो आपको यहाँ पर allow कर देना है और बोलेगा तब को allow करते जाना है और आगे आप जो आपका install हो जाता है देखिए यहाँ पर है जब यह permission एप को allow नहीं किया गया तो screen के मादम से permission आपको नहीं मिलेगा इसलिए आपके लिए महात्पूर्ण जिया है यहाँ पर आपको allow करना जरूरी है जब आप एप को open किजिएगा उसमें आपका language पुछता है आज में आता है आप उसी language के मादम से समाझ पाईएगा और भर पाईएगा तो आप हिंद या इंगली सब को जैसा सुविदा लगे आप उसको सेलेक्शन कर लेंगे और देखिए उसके बाद नहां पर apply का option रहता है आप उसको apply पे जाके apply कर देना है okay कर देना है देखिए आप यहां पर जो स्क्रीन देख रहे हैं आपको यहां पर जो मस्क्रीन दिखा रहे हैं इस तरह का स्क्रीन जो है आपके मॉवाइल में open हो जाएगा एप open हो जाएगा तो यहां पर देखिए इंटर आइडी नमबर है और यहां पर लोगिन है आपके मॉवाइल में एक मेस सब्सक्राइब करना है तो आपको सही से पासवाड और आइडी नंबर डालना अनिवार जोगा अन्यथा या पासवाड आइडी आपका ओपन नहीं होगा जब आप फास टाइम लोगिन करेंगे तो कुछ महत्पुर्ण बात आपको जानना है जब तक सभी 11 डाटा संकुनाज और डाउनलोड नहीं करेंगे तब आपका आम आगे नहीं होगा और इस दुरान आपका जो को रिस्पॉंस नहीं आएगा इसलिए तुब परकिरिया को पुर्ण होरें के उपरां स्क्रीन बटन पर जाके आपको खिलिक करना है देखिए यहाँ पे जो है आप देख रहे है इस तरह से जो है यहाँ पे अनेंशल एर डेट रहेगा आपको सेलेक्शन कर लेना है और उसके बाद जो देखिए यहाँ पे जो एक कोड है कोड आपको डालना जरूरी है डालने के बाद यहाँ पे एलाउप पर चल जाना है और आपको आगे बढ़ना है यह देखिए है ऑपे या जो है मोवाईल का मुषका स्क्रीन है आप यहाँ देख रहे हैं इस तरह में हुआम यक्रित आपको समय जैगा अब इसुख सना है कि फश्तिति मार करने के बाद आप उひधा को अपलोड कर सकते हैं शरोर में अपलोड कर सकते हैं आप जब डाटा इंट्री कीजेगा तो डाटा इंट्री जो आपका का मास्टरोल वगयरा है आपका सारा सामने आजागा आप आप उसको टिक कर लेना है उसके बाद आपको आगे बढ़ जाना है जब आप हॉम अस्क्रीन आजएगा तो वहां पर जो है नेविगेशन मेनू रहता है आप नेविगेशन मेनू पर आके किलिक कर सकते हैं और आपको धान देना है जब आपके साथ आपसन नहीं मिलता है तो आजाईएगा उसमें सारा function जो आपको काम करेगा देखिए यह जो आप फोटो देख रहे हैं इसी तरह आपका सारा system जो है वहाँ पर काम करेगा उसके बाद उसमें आपका आजाएगा option download master आपको download master में चलाना है download master के मादम से आप user master role में सवन्धित data को आप download कर पाईएगा मजदूरों की उपस्तिती को capture करने के लिए user को परति दीन MR data download करना अनिवार्ज होगा आज जदि आपने download कर लिया फिर से कल आपको जाना है तो फिर कल भी आपको download करना पड़ेगा उसके बाद ही काम आगे बढ़ेगा अर्थात आपको परतिक दिन download करना ही पड़ेगा अब इसमें एक option है data entry यह जो आपका option है एक इसमें option है data entry इस option के मादम से मजदूरों का उपरस्थि मार्क किया जाता है यह मार्क किया जा सकेगा उसके बाद आपका option है master role attendance देखिए आप सामने इस तरह का जो आपका पास जो है सारा data चलाएगा इसमें current date का ही परस्थि मार्क किया जा सकेगा मोवाइल में तारीक समय मिसमैक न था कार्यसल में बदला होने पर परस्थि मार्क नहीं किया जाएगा अर्थात यहां कहने का मतलब यह है कि जो current date होगा वही आप मार्क कर सकते हैं कहने का मतलब जो आज तारीक है यह तारीक जी दस तारीक है तो आप आठ तारीक का nine तारीक का जो है current date में आप उसका master roll नहीं भड़ सकते हैं उसका थारी आप नहीं बना सकते हैं आज का दिन है आज का तारी के देगा आप उसी तारीक में उसका Master Rall फील कर सकते हैं उसका हाजरी बना सकते हैं जदी मोबाइल में जो तारीक का समय विसमैज तथा कार्ड में बदला होने पर मार्क नहीं किया सकेगा जदी आप जगा चेंज कर देते हैं तो गेट चेंज कर देते हैं तब उसने कोई छेड़ छाड़ नहीं कर सकते हैं उसका जो system है उसे system पर आपको काम करना पड़ेगा और हाजरी बनाना पड़ेगा यह सामने आप जहां पर देख रहे हैं आप चलाएगे तिहां जो इसका ओवरकोड रहेगा Master roll नमबर रहेगा उसका लेंगी की दूटी चूड रहेगा उसका जो प्राड नमबर रहेगा यह सब जो सारा है आप तो वहाँ पर भरना पड़ेगा अब आते हैं Master roll attendance ना कार्ज अस्थल से 10 मेटर के भितर की दूरी से मैज़दूरों की उपस्थित अथा पोटोग्राप कैप्चर करना अनिवार जोगा उसके बाद है मैज़दूर दुवारा कार्ज करते हुए पोटोग्राप कैप्चर करना अनिवार जोगा उपस्थिती मार्क करने के उपरांद यूजर को उपस्थिती दिवरन अपलोड करना आवस्यक होगा अर्थाद जहां पर काम हो रहा है जिस माश्टरोल में जो मैज़दूर काम कर रहे हैं आजस्तल पर पहुचने के बाद 10 मिटर रेंज में आप फोटो ले सकते हैं उससे दूरी पर आपका पोटो कैप्चर नहीं होगा इसलिए आपको 10 मिटर के भीतर ही मैज़दूरों का फोटो लेना है जिस टेम फोटो लिजिएगा और मैज़दूर का आर्ज करना होना चाहिए यह बहुत ज़रूरी है यह सब होने के बाद ही आप डाटा अप्लोड कर पाईएगा नहीं तो नहीं कर पाईएगा देखिए फीगर के माध्यम से इस तरह यहाँ पे कुछ आपको यह दिखा रहा है इस तरह स्टेल जाएगा देखिए यहाँ पर जो है फोटो का आप्शन है आप यहाँ पे किलिप कीजिएगा प्लास पे जाके तो आपका फोटो जो है लेना प्राराम हो जाएगा आप फोटो ले सकते हैं अब यहाँ पर बात करते हैं अपलोड अटेंडेंडेंस का अब यहाँ पर बात करते हैं अपलोड अटेंडेंडेंस का नेटवर्क छेतर में आने के बाद दूजर उपस्थिती विवरने आदिर को लोड कर सकता है अपलोडिंग के पूरु मार्क टेंडेंट्स को देखा जा सकता है उपस्थिती पर तेक दिन 11 बजे पुरवाहर ने अपलोड करना अनिवार जोड़ा इसमें यह मास्ट है कि आपका जो हाजरी है वह सुबह 11 बजे तक बन जाना चाहिए उसको अपलोड कर सकते हैं अपलोडिंग के पूरु जो है उसमें जो आपका हाजरी बना है नहीं बना है आप उसको मार्क करके देख सकते हैं बना है जो है च्छटना चाहते हैं निकलना चाहते हैं क्या करना चाहते हैं आप इस पर किलिक किजिएगा ताप कुछ लगाटों के बहार आ सकते हैं इसमें इसमें कुछ दिवागी निर्देश हैं आई इसको एक बार हम देख लेते हैं सबसे पहला है कि इसमें नेशनल मुवाइल मोनेटरिंग सिश्टम अफ्लिकेस्टन का उपयोग मन्वेगा योजना के अंधरक्त कार्जरत मेट द्व पे रियल टेम अधारिद मास्टर रॉल में नीत मजदूरों की उपस्थिती विवर्नी एवं योजना में मजदूरों का कार्ज देखते हुए फोटोग्राफ लेंगी चूड और लेटिचूड के साथ क्याप्चर करते हुए अपलोड करना आनिवार्य होता है अपलोड कि देखे गए उपस्थिती विवर्नी के अनुसार मजदूरों का मजदूरी भुगतान किया जा सकेगा सरकार का जो लच्छ है या मां अगस्थ तक कम से कम 25 परसंट पंचायत में तता सितंबर मां में सभी राज्जियों में इसे लागू कर देने का लच्छ रखा गया है सभ बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू इस तरह से आप अभी मन्रेगा में मोवाल मोटीन शिष्टम से सबंधित जनकारी देख रहे थे मैं आशा करता हूं इस तरह से आप देखकर बहुत कुछ सीख सकते हैं जय हिन जय भारत झाल झाल झाल